Hello, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी डोसा, जिसके लिए हमें सबसे पहले एक कप उड़द दाल चाहिए और दो कप चावल चाहिए। रेशियो बिल्कुल याद रखिएगा। फिर इसको रात भर पानी में भिगो के रखिए और नेक्स्ट डे अच्छे से पीस के फाइन पेस्ट बना लीजिए। और इस पूरे पेस्ट को एक वार्म एरिया में रखिए एक दिन के लिए, और मतलब अराउंड दो दिन लगेंगे आपको इसका बैटर रेडी करने के लिए। अब हमें यहाँ पे बनाना है चटनी। चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया हुआ है ग्राउंड नट, उसको अच्छे से हमने पका लिया हुआ है। फिर उसी बचे हुए तेल में हम डालेंगे राई, उसके अंदर डालेंगे करी लीव्स, फिर आप इसके अंदर प्याज, लहसुन, मिर्ची और जो लाल मिर्ची होती है कश्मीरी, उसको भी ऐड कर दीजिए और अच्छे से सौटे कर लीजिए। फिर इन दोनों मसाले को, मतलब जो मूंगफली है और ये प्याज का मसाला है, इसको अच्छे से जार में डाल के फाइन पेस्ट कर लेंगे और चटनी रेडी। बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है चटनी बनाते समय कि मूंगफली को अच्छे से पका लीजिए, वरना वो कच्चापन नहीं अच्छा लगता। यहाँ पे आप नारियल भी डाल सकते हैं, साउथ इंडिया में नारियल बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है चटनी में। तो बस ये बिल्कुल रेडी है। नमक और थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से पीस लीजिए और यहाँ पे डोसे की चटनी बिल्कुल रेडी है। अब हम बनाएंगे डोसे का स्टफ़, मतलब जो एक पोटैटो स्टफ़ लोग डालते हैं बीच में, हम उसको बनाएंगे। तो स्टफ़ बनाने के लिए सबसे पहले आपको डालना है राई, फिर उसके अंदर आपको डालना है करी लीव्स। बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं ये जो साउथ इंडिया के हर डिशेस में पड़ते हैं और यही उनकी पहचान है बेसिकली। तो अब आपको राई और करी लीव्स डालने के बाद डालना है थोड़ा सा अदरक, अच्छे से उसको ग्रेट कर लीजिएगा, फिर डालिएगा। और जब ये सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएं फिर इसके अंदर आपको प्याज डालना है। प्याज डालने के बाद आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो प्याज है वो अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए, एकदम चमक आनी चाहिए, एकदम कच्चे नहीं रहने चाहिए प्याज। उसके अंदर फिर आपको डालना है गाजर, ग्रेट किया हुआ गाजर यहाँ यूज़ कीजिएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा और क्रंच भी आएगा। फिर इसके अंदर हमने मटर डाला है और इन सारी चीज़ों को अच्छे से पका लेना है। फिर यहाँ पर हम ड्राई मसाला डालेंगे, जैसे कि हल्दी, लाल मिर्च पाउडर। फिर जब ये दोनों मसाले पक जाएं तो इसके अंदर आपको डालना है टमाटर, छोटे छोटे कटे हुए, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर इसमें नमक डाल के अच्छे से इसको पका लीजिए। जब टमाटर अच्छे से गल जाए तो इसके अंदर आपको डालना है पनीर। मतलब हम बहुत ही टेस्टी स्टफ़ बनाने वाले हैं। अगर आप ऐसे अपना स्टफ़ बनाओगे डोसे के लिए तो बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनेगा। फिर लास्ट में आपको इसमें पोटैटो डालना है, क्योंकि यही तो इम्पॉर्टेंट है सबसे ज़्यादा डोसा के लिए। तो इसको डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। इसमें कुछ एक्स्ट्रा मसाला डालेंगे, जैसे चाट मसाला, जीरा पाउडर और ब्लैक पेपर पाउडर। और अब यहाँ आप देख सकते हैं हमारा जो डोसे का बैटर है वो बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है, अच्छे से खमीर उठ गई है इसके अंदर। इसको अच्छे से आप मिक्स कीजिए, थोड़ा सा नमक इसमें ऐड कीजिए, हल्का सा पानी डाल दीजिए अगर आपको ये थोड़ा गाढ़ा लग रहा हो तो। और अच्छे से इनको मिक्स करने के बाद बस सीधा तवे पे आ जाओ। अब इससे ज़्यादा इंतज़ार नहीं हो सकता डोसे के लिए। अब अच्छे से बैटर को पैन में डालिए, डोसा तवा पे बनाइएगा, इस बात का बहुत ध्यान रखिएगा। और अच्छे से इसको राउंड राउंड घुमा लीजिए। बहुत इजी होता है बनाना, अगर आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे तो आप बहुत ही परफेक्टली इसको बना पाएंगे। और इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए थोड़ा क्रिस्पी होने के लिए, और डोसा तो क्रिस्पी ही अच्छा लगता है। अब इसको अच्छे से पका लीजिए दोनों साइड से।
और फिर इसके ऊपर आपको डालना है पटैटो की वो स्टफिंग जो हमने बनाई है अभी, और इसको अच्छे से डाल के गोल गोल रैप कर दीजिए। और यहाँ हमारा क्रिस्पी डोसा बिल्कुल रेडी है। इसको चटनी और जो आपने सांभर दाल बनाई है ना उसके साथ इंजॉय कीजिए। अगर आपको सांभर की रेसिपी चाहिए होगी तो मुझे कमेंट में बताना, मैं वो भी जल्दी बना के बता दूँगी। और यहाँ पे हमारे क्रिस्पी डोसा बिल्कुल रेडी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे, हमने तो भर भर के खाए। और अगर आप लोग को भी मेरी वीडियोस अच्छी लगती है ना तो यार लाइक कर दिया करो, सब्सक्राइब कर दिया करो। आप ही लोग का चैनल है, एक लाख तो सब्सक्राइबर हो गए शॉर्ट्स के बदौलत। बड़ी बड़ी वीडियोस क्या कर रहे हैं, इनको भी सब्सक्राइबर्स लाने चाहिए। तो आप लोग इसको खूब सारा शेयर कीजिए। और बस वीडियो अच्छी लगी तो।